hlo friends, आपका स्वागत है हमारे channel physics with pragya में। तो देख सकते हैं आप, आज का हमारा जो टॉपिक होने वाला है वो आपका है हिंदी ग्रामर का। हिंदी ग्रामर का आपका टॉपिक है और हमने क्या स्टार्ट किया, आपका छंद स्टार्ट किया। तो kundaliya chhand आपका टॉपिक है। तो kundaliya chhand क्या होता है, इसकी डेफिनेशन कैसे देंगे, इसका एग्जाम्पल कैसा होगा, तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है इसकी परिभाषा, फिर होता है इसका उदाहरण और फिर होता है स्पष्टीकरण। अगर आप ये तीनों चीज़ें अच्छे से करते हैं तो एग्जामिनर आपको फुल में फुल मार्क्स देके जाएगा। तो आज की हमारी डेफिनेशन गद्य और पद्य का रूप है। गद्य और पद्य का रूप कैसे, तो पद्य वाली डेफिनेशन में हमारी क्या है, एक दोहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो विषम मात्रिक छंद कुंडलिया, कुंडलिया कैसा है, विषम मात्रिक छंद है। छह चरण लगाए, छह चरण होते हैं। पहले दो में दोहा, बाकी चार में रोला आए। तो पहले दो चरण में क्या होता है, दोहे का रूप होता है और चार चरण में आपका रोला। तो फिर से देख लीजिए, विषम मात्रिक छंद कुंडलिया, कुंडलिया कैसा होता है, विषम मात्रिक छंद होता है और उसमें छह चरण लगाए, यानी छह चरण होते हैं, ठीक है। पहले दो में दोहा, बाकी चार में रोला आए, ठीक। एक बार फिर से देख लीजिए, कुंडलिया कैसा है, विषम मात्रिक छंद है। चरण कितने होते हैं, छह चरण होते हैं। पहले दो में दोहा, बाकी चार में आपके रोले का रूप होता है, रोले को रख दिया जाता है और ऊपर दो में दोहा होता है, ठीक। बन गए छह चरण और आपका बन गया कुंडलिया, ठीक है। विषम मात्रिक छंद होता है। तो ये थी पद्य वाले दोहे से समझिए आपने डेफिनेशन। तो चलिए गद्य वाले रूप में देख लेते हैं। यह एक विषम मात्रिक छंद होता है। कौन, कुंडलिया आपका विषम मात्रिक छंद होता है, ठीक है। तो देख सकते हैं आप आगे, इसमें छह चरण होते हैं। कितने चरण होते हैं, छह चरण होते हैं, जिसमें पहले के दो चरण, जिसमें पहले के दो चरण होते हैं वो क्या होते हैं, दोहे का रूप होते हैं, और बाकी के चार में हम क्या करते हैं, एक रोला जोड़कर बनाते हैं। पहले के दो दोहे को और रोले को मिला के क्या बनता है, आपका कुंडलिया बनता है, ठीक है। तो ऐसे बने हुए छंद को हम क्या कहते हैं, kundaliya chhand कहते हैं, ठीक है। तो इसमें एक बार फिर से समझ लीजिए, पहले दो में दो दोहा रखा जाता है, बाकी चार में रोला, बन गया आपका कुंडलिया। तो ये थी आपकी पद्य वाली डेफिनेशन, ये थी आपकी गद्य वाली डेफिनेशन। अब इसका एग्जाम्पल आप कैसे देंगे, तो चलिए उसके बारे में बात कर लेते हैं कि एग्जाम्पल में आप मात्राएं कैसे लगा सकते हैं, तो वो भी देखेंगे, ठीक है। तो एग्जाम्पल इसका है बहुत ही सिंपल, देख सकते हैं आप, लाठी में गुण बहुत हैं, लाठी में गुण बहुत हैं, सदा राखिए संग। लाठी में आपके गुण बहुत हैं, सदा राखिए संग। गहर नदी नाला पड़े तऊ बचावे अंग। अगर गहरी नदी और नाला भी पड़ जाए तो भी आपका अंग बचाएगा कौन, लाठी में गुण बहुत है, सदा राखिए संग। लाठी में गुण बहुत है, अपने पास ही रखिए। गहर नदी नाला पड़े तऊ बचावे अंग, तऊ बचावे, गहर नदी नाला पड़े तऊ बचावे अंग, तो अब भी आपके अंग बचाएगा। तऊ बचावे अंग झपट कुत्ता को मारे, अगर कुत्ता भी आपको झपटेगा तो उसको भी मारने के काम आएगी। दुश्मन दावा गिर करे तिनहु को संगारे, दुश्मन भी अगर आपके पीछे पड़ जाए तो उसको भी संगार करने के में लाठी काम आएगी, ठीक। अब आगे देख लीजिए क्या है, गिरधर कविराय सुनो ओ मेरे साथी। गिरधर जी आपके कह रहे हैं, मेरे साथी सुनो, सब हथियारन छोड़ हाथ में ले लीजिए लाठी, बाकी सब हथियारी हथियार पीछे छोड़ दीजिए और लाठी को अपने साथ ले लीजिए, क्योंकि लाठी में क्या है, गुण बहुत है, सदा रखिए संग। तो अब इसमें मात्राएं कैसे लगा सकते हैं, तो जो आपकी का खा गा वाली मात्राएं आती हैं उनमें वो लघु मात्रा लगती है, यानी एक लगती है, और जो आपका गुरु वाली होती है बड़ा आ, आ बड़ी ई बड़ा ऊ में क्या लगती है आपकी दो वाली मात्रा। तो चलिए लगा लेते हैं। लाठी में बड़ा आ है, दो लगेगी, ठी बड़ी ई दो, दो एक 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 दो एक दो दो एक दो, और इसमें संग में ना भी है दो एक, ठीक है। अब पूरे का टोटल कर लीजिए। अब पूरे का टोटल एक दो दो चार एक पाँच दो सात तीन दस दो बारह एक तेरह दो तेरह दो पंद्रह सत्रह दो उन्नीस एक बीस चौबीस, ठीक है। तो देख सकते हैं आप, अगर आप टोटल करेंगे इन मात्राओं का तो कितना निकल के आएगा आपका, चौबीस आएगा, ठीक है। सेकंड वाले पार्ट में भी हमने लगा लिया, सेकंड वाले चरण में भी, तो भी आपकी चौबीस मात्राएं ही निकल के आ रही हैं, आप गिन सकते हैं, ठीक है। मात्राएं लगा के देख लीजिए, देख लीजिए और चेक करके भी देख लीजिए, तो आपकी पूरी ये जो छह चरण है इनमें चौबीस चौबीस मात्राएं ही आएंगी, ठीक है। दोहे वाले में हमने लगा ली हैं, बाकी सोरठे वाले में आप लगा के चेक कर सकते हैं, तब भी आपकी चौबीस चौबीस मात्राएं ही निकल के आएंगी। चार चरण होते हैं, चौबीस मात्राएं। तो देख सकते हैं इसका स्पष्टीकरण आप कैसे देंगे। प्रस्तुत पंक्तियों में छह चरण हैं। कितने चरण थे? छह चरण थे, जिनमें प्रत्येक में चौबीस चौबीस मात्राएं हैं। कितनी कितनी मात्राएं? चौबीस चौबीस मात्राएं हैं। और ऊपर के दो चरण में दोहा है तथा बाकी के चार चरणों में रोला है। अतः ये आपका क्या होगा? kundaliya chhand होगा, ठीक है। तो भाई ये था आपका kundaliya chhand. इसकी डेफिनेशन अच्छे से समझ में आई, वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा, स्पष्टीकरण समझ में आया, एग्जाम्पल समझ में आया, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसके नेक्स्ट टॉपिक पे। Thank you for watching this.